हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में हम सीखेंगे इ की मात्रा। केवल यही एक मात्रा है जो व्यंजनों और संयुक्त व्यंजनों के पहले लगाई जाती है। बाकी सभी मात्राएं पीछे या ऊपर नीचे लगाई जाती हैं। इसका साउंड होता है छोटा इ, इ। आइए अब मात्रा को व्यंजनों और संयुक्त व्यंजनों पर लगाकर इसके साउंड को समझें। जब भी हम किसी मात्रा को किसी अक्षर के साथ लगाते हैं तो मात्रा और अक्षर का साउंड जुड़ जाता है। जैसे क में इ की मात्रा लगाने पर बनता है कि, इसी तरह से ख में इ की मात्रा लगाने पर बनता है खी। आगे बढ़ते हैं गी, घी। अंग में कोई भी मात्रा नहीं होती, इसलिए हम उसे खाली छोड़ देंगे। ची, छी, जी, झी। इया में भी कोई भी मात्रा नहीं होती, इसलिए हम उसे खाली छोड़ देंगे। टी, ठी, डी, ढी, णी, ति, थी, दी, धी, नी। पी, फी, बी, भी, मी। यी, री, ली, वी। She, she, सी, ही, क्षी, त्रि, गी, श्री। मात्रा सीखने के लिए सबसे पहले यही तरीका अपनाएं। इससे आप मात्रा लगाकर हर अक्षर का साउंड समझ जाएंगे। फिर आप मात्रा के शब्द और उसके बाद वाक्य पढ़ने का अभ्यास करें। आइए मात्रा सीखने के इस चरण में इ की मात्रा के कुछ शब्द पढ़ें। द में छोटी इ की मात्रा लगाने पर बना दि, न, दिन यानी डे। क, व में छोटी इ की मात्रा वी, कवि यानी पोएट। ब में छोटी इ की मात्रा बी, ल, बिल, खरीदी हुई चीजों के हिसाब का पर्चा, बिल। श में छोटी इ की मात्रा शि, व, शिव यानी शंकर भगवान। म में छोटी इ की मात्रा में, ठा, स, मिठास यानी स्वीटनेस। ग में छोटी इ की मात्रा गी, टा, र, गिटार यानी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट। आप देख पा रहे होंगे कि चित्र में बच्चा गिटार बजा रहा है। क में छोटी इ की मात्रा की, ता, ब, किताब यानी बुक। यहाँ पर च में भी छोटी इ की मात्रा है और ड़ में भी छोटी इ की मात्रा है, तो ध्यान से साउंड सुनिए। चि, ड़ी, या, चिड़िया यानी बर्ड। The, लि, या, दलिया यानी पॉरेज जो मम्मी नाश्ते में बनाती है। ड, ली, या, डलिया। यहाँ पर ध्यान दीजिए, दलिया और डलिया दो अलग अलग चीजें हैं। डलिया यानी बास्केट। बी, टी, या, बिटिया यानी बेटी। क, वि, ता, कविता यानी पोम।
पि क नि क पिकनिक। कि श में श किशमिश, मीठा ड्राई फ्रूट। र वि वार रविवार यानी संडे। रि म झ म रिमझिम यानी हल्की हल्की बारिश। अब जबकि हम शब्द पढ़ चुके हैं तो इनके आधार पर वाक्य पढ़ने आसान होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दिन निकल आया, रिमझिम रिमझिम बारिश आ गई। सबका मन बगिया सा खिल उठा। रवि साइकिल पर आया, वह मिठाई और किशमिश साथ लाया। इसके साथ ही आज का पाठ यहीं समाप्त हुआ। मात्रा सीखते वक्त बस आपको साउंड का ध्यान रखना है। यदि आप मात्रा के साउंड को अच्छी तरह समझ गए तो हिंदी सीखना बहुत आसान है। अगले वीडियो में हम चित्र देखकर ई के शब्द पढ़ेंगे। इ की मात्रा सीखने के लिए आपका धन्यवाद।